ओम गुरुभ्यो नमः, ओम गं गणपते नमः, मते नमः, ओम राम रामाय नमः, मातेश्वरी नमः, माता पिता चरण कमलेभ्यो नमः, ओम शांति। आज एक महानुभाव कुंडली देखते देखते एक ड्यूटी दिए थे कि मेरे लिए अच्छा दिन निकाल दो। हम टिकट कर दिए हैं अमावस्या के दिन में कुवैत जाने के लिए, कुवैत जाएंगे वहां से। अच्छा ठीक है। पहला रूल, अमावस्या, संक्रांति और पूर्णिमा हमारे तरफ बोलते हैं कि इस दिन में दूर गमन स्थान यात्रा निषेध। कुछ क्षेत्र में मान्य है, इमरजेंसी क्षेत्र में, लेकिन धन प्राप्ति व्यवसाय योगे वाणिज्य करने अगर नहीं है। हर एक पंचांग में जैसे आप देख लेना, जैसे कल मंगलवार है, एक स्पेशल नोट यहां पर रहता है कि हाँ आज वाणिज्यकरण के लिए यात्रा किया जा सकता है, ये अलाउड कर रहा है पंचांग। क्या क्या लिखता है थोड़ा सा देख लीजिए, तभी उस दिन का डेट बनाओ। क्या है, 50, 100, 200 रुपया में एक तो पंचांग ले लोगे। बेसिक अगर आप जीवन में कुछ सोचो, व्यवसाय में जा रहे हो, जैसे आज का मैं देखा पश्चिम दिशे यात्रा निषेध लिख दिया है और महाराज उसी दिन टिकट करके बैठे हुए हैं। माफ करना, किसी को नहीं कह रहा हूं, हमारे उड़ीसा का बहुत बड़े ए टाइप कंट्रैक्टर है, अरब खरब डरब पति है, और क्या क्या पति है वो जाने। गवर्नमेंट का सारा बड़ा बड़ा काम उन्हीं का टेंडर है, हायर लेवल आदमी है, तो ड्यूटी है कि भाई निकालो। तो और हम चाहते हैं कि हमारा प्रेशर घटे, ठीक है, ऑन इमरजेंसी सेटअप में हम हिसाब सहायता करेंगे, लेकिन आप अपने हाथ से सीख लो, इससे बढ़िया मजेदार विद्या कुछ नहीं है, कोई यहां कठिन विद्या नहीं है। पंचांग उठाओ, पंचांग उठाते ही यहां पर देखो आज का दिन कितना ऑस्पिशियस है या अनऑस्पिशियस है, यही पता चल जाएगा। पहला देखो, आज अद्य चित्रा नक्षत्रे, यहां तो पहले दे दिया व्यष्टिकरणे दोषे यात्रा निषेध है। कहां बोला योगिनी पश्चिमे गते वायव्ये च अवगंत्य तिथि व्यष्टिकरणे यात्रा निषेध दोष। वह उड़िया, हिंदी हर भाषा में, इंग्लिश में भी अवेलेबल है पंचांग, देख लो, नेट में मार के देख लो आज का डेली पंचांग। तो दोष बता दिया नहीं, लेकिन दोष तो है, लेकिन हर चीज को शुद्ध क्या देता है। आज का दिन व्रतोपनयन, शुभ कर्म, शुभ विवाह, गृह प्रवेश, प्रतिष्ठा, जलाशय, देवगठन, प्रतिष्ठा, गृह प्रवेशे, गृहारंभे, वाणिज्य करणे, धान्य स्थापने, तैल रंधने, नवसज्जा दुपभोगः, नवदोल धारण, नूतन वस्त्र आहरण, नौका गठनम, यात्रा इत्यादि, कर्ण बेधे, ये किन के लिए बोला? देखो ये सब शुभ काम किसके लिए? जिसके लिए तारा शुद्धि। किसके लिए? तुला कुंभ के लिए। और नक्षत्र भी दे दिया। और कौन कौन नक्षत्र के लिए? अनुराधा, मूला, उत्तराषाढ़ा, धनिष्ठा, पूर्व भाद्रपद, अश्विनी, कृतिका, डिटेल लिख दिया है। इसी बेस में मैं राशिफल बनाता हूं, इसको बेस करता हूं। इतना देखो, नहीं तो कोई भी एप्स डाउनलोड कर लो, उसमें दे दिया जाता है डेली का पंचांग। तो <clears throat> दिशाशूल उस दिन बताया जाता है। जिस दिन जिस दिशा में दिशाशूल है उस दिशा पे मत जाओ। नहीं, उसका रेमेडी है, लेकिन वो बाध्य जाने से रेमेडी करके जाना पड़ता है। लेकिन मेरे जिंदगी में 42-43 साल के अनुभव में मैं देखा हूं कि दिशाशूल के ओर यात्रा करना मत बोलो। मैं भी कई बार परेशान हुआ, मैं हुआ। मेरा जिंदगी का सबसे वर्स्ट की 3 दिन तक स्टेशन में ऐसा पड़ा रहा और ऐसा एक स्टेशन में फंसा, और उस समय ट्रेन का रेलवे वालों का स्ट्राइक हुआ, चला गया, आ नहीं पाया। फिर बोला चलो रोड, ट्रेन में नहीं आऊंगा, रोड में चलता हूं। तो रोड में आया तो रोड भी ब्लॉक है, वो स्ट्राइक हो गया है। खाने के लिए लाले पड़ गए, मत बोलो, खाया तो नहीं, खाने के लिए तो पानी का हालत खराब हो गया। ऐसे ऐसे मेरे जीवन में कई बार रिसर्च करके देखा हूं। इसीलिए इस दिशाशूल में यात्रा सबको बार बार हर दिन राशिफल में बोलता हूं। मुझे मजा नहीं लगता है बिना मतलब का 12 मिनट का वीडियो बनाना। आप लोग देखो मत देखो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं मेरे लिए बनाता हूं, ये मैं स्वार्थ काम करता हूं। उसमें आप लोग जितने महानुभाव धर्म मतलब मुझे मान्य सुनने वाले देख लेते हो, ज्यादा नहीं है व्यू, 500-600 है, आपको नमन करता हूं, धन्यवाद करता हूं कि एटलीस्ट झेल लेते हो मुझे। मैं जानता हूं, मुझे भी आता है, घोड़ा डिम मिलेगा, धन वर्षा होगा, शुभ रंग आपका ढीला है, शुभ अंक आपका ढुलू है, यहाँ लाल फीता लगाना, डैश में ये लगा के निकलना <laughs> मुझे आता है। लेकिन सब देते हैं तो हम काहे दें, देख लो और मजा मार लो, वो सब कुछ होता नहीं है, बिना मतलब का बात है। <laughs> मैं केवल एनर्जी का बात बोलता हूं। तो मेरे बाप क्या देखना, ये तो बता दिया दिशाशूल, बता दिया पूर्णिमा, अमावस्या, संक्रांति, और क्या देखोगे आप? देखो, हर एक पंचांग में नीचे नक्षत्र दिया है और इस नक्षत्र को ऐसा सर्किल में देख लो, जैसे पकड़ लो मकर वाला कोई भी नक्षत्र, जैसे इन महाशय का था उत्तराषाढ़ा, और ये क्या चाहते थे, इस नक्षत्र में यात्रा करें, रेवती में शायद। और यहां क्या था उस दिन, नहीं अमावस्या शतभिषा ऐसे में कुछ जाना चाहते थे, और मैं मना किया कि नहीं, ये मैं यात्रा के लिए अलाउ नहीं करूंगा। क्यों? व्यवसाय में जा रहे हो और करोड़ों का धंधा के लिए जा रहे हो, तो इसमें क्या होगा, डीलिंग कैंसलेशन हो सकता है। तीसरा क्या, ये नक्षत्र ही बद्ध तारा में, रेवती 9 तारीख का था, मतलब बद्ध तारा में आपको कैसे मैं अलाउ करूंगा, बिजनेस में जाके सफल हो जाओगे। तो मित्र तारा लो, अति मित्र तारा लो, संपत तारा लो, व्यवसाय में जा रहे हो संपत तारा लो, क्योंकि कहां जा रहे हो, केतुओं के घर में जा रहे हो, तो केतु के घर में जाने के लिए, अगर राहु के घर में, मतलब इधर अंग्रेजों के पास जाते तो अलग था, तो केतु घर में जा रहे हो तो उसके लिए फिर इस समय आपका शनि महादशा, और शनि आपके <coughs> जिस विपद जोन में बैठा है, तो मैं अलाउ नहीं किया। तो आप लोग को क्या देखना है, नक्षत्र बता दिया, मित्र अति मित्र is good, संपद is good, क्षमा is also good, but जन्म तारा में 70% परेशानी देता है, 70% 30% परेशानी देता है, वो भी बहुत प्रॉब्लम करता है। मैं जन्म तारा में यात्राओं का रिसर्च किया हूं, मेरे ऊपर 5-6 बार परेशान हुआ। ये झूठ है या सच, या मेरे साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, नहीं जान के जाके बाद में आके देखा हूं, ऐसे ही भाग गया, बाद में देखेंगे, देखा कि हाँ हुआ, परेशान हुआ। यहां क्या बोल रहा हूं मैं, इस वीडियो का मकसद क्या है? इस वीडियो का मकसद यह है कि दो चीज देखना है। एक, कि मेरे को यात्रा लॉन्ग डिस्टेंस में जाना है या शॉर्ट डिस्टेंस में जाना है, ये दो चीज पहला देखना। तीसरा, किस पर्पस में, आध्यात्मिक, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, कहां जा रहा हूं, कामना वासना पूर्ति के लिए क्या, धर्म के लिए क्या, अर्थ लाभ के लिए क्या। तो लाभ चंद्रमा में जाओ, अगर लाभ चाहते हो, बिजनेस सक्सेस चाहते हो तो बिजनेस हाउस सप्तम चंद्रमा में जाओ, लेकिन सप्तम चंद्रमा घात देता है।
तो उसमें देखो कि फिर इन तीन नक्षत्रों में कौन सा नक्षत्र को चुने। तो इसमें से आप जैसे उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के लिए ये जो अश्लेषा नक्षत्र को अगर चुनते हो तो देखो जन्म संपद विपद क्षमा प्रत्यय साधक बाधक बद्ध तारा में आ रहा है, not allowed हो रहा है। राशि वहां बोल रहा है, नक्षत्र ना बोल रहा है। सरलता से समझा रहा हूं, समझ जाएंगे तो सब समझ जाएंगे। तो क्या करना चाहिए, उस डेट को ढूंढो जो जन्म संपद विपद क्षमा प्रत्यारी साधक तो उन पे जाएगा, यानी क्या पुष्य नक्षत्र को टारगेट बनाओ, इस नक्षत्र में मीटिंग सेटअप करो। क्यों? सिद्धि योग है, साधना दे रहा है, संपद है, धन मिलेगा। लेकिन आप बोलोगे द्वितीय चंद्रमा में जाऊंगा, मैं अलाउड नहीं करूंगा, क्योंकि यहां पर नक्षत्र बल मिलने से भी राशि बल में सपोर्ट नहीं हो रहा है। तृतीय चंद्रमा में छोटा डिस्टेंस 150-150 किलोमीटर के अंदर काम लेने के लिए भेज सकता हूं। तो मेरे को क्या चाहिए, या तो छठा चंद्रमा चाहिए, या तो सप्तम चंद्रमा चाहिए, या तो दसम चंद्रमा चाहिए, या तो एकादश चंद्रमा चाहिए। और इनकेस यहां अगर कोई पाप ग्रह और बुरे ग्रह का दृष्टि है, मैं उसको भी कैंसिल करूंगा। पकड़ लो लाभ चंद्रमा में, मैं कहता हूं कि जाओ एकादश चंद्रमा अच्छा देगा, लेकिन इस समय यहां पर क्या हुआ है, शनि और राहु का एट ए टाइम दृष्टि पड़ा हुआ है, not good. <coughs> तो जब भी निर्णय करते हो एक बार पंचांग देखो, एटलीस्ट बेसिक बात। दूसरा देखो कि चंद्र कितना अलाउ कर रहा है, चंद्र स्थिति क्या है। अच्छा एक बात और बोलिए, अभी मकर राशि में अमावस्या क्रॉस किया है, कितना इस चंद्रमा में बल रहेगा जी, इस समय कितना बल रहेगा? चतुर्थी का चंद्रमा है और चतुर्थी हुआ तो सोचो दो राशि वृष और कुंभ आज डिस्ट्रॉय है, मतलब कंबस्ट है, और इसका चतुर्थी में <clears throat> चतुर्थ नहीं पंचम मिथुन और कन्या डिस्ट्रॉय है आज का जो बना रहा हूं। और कौन? शेष नाग फणधारी बाबा फ फ फ फ, इसके नक्षत्र में चलोगे, इसलिए तो अश्लेषा को कैंसिलेशन दिया। तो किसको पकड़ोगे विघ्न विनाशन के लिए? बोला गणपति को पकड़ो। तो यहाँ अच्छा जैसे दसवीं लॉर्ड कौन है? यमराज। तो क्या इसे लेंगे? नहीं, तिथि में ये अधिपति, तो आपको कहां दे सकते हैं? तो आपको देखना पड़ेगा कि आपके नक्षत्र राशि के अनुसार क्या ये तिथि सुइटेबल है। तो तिथि बल किसके लिए सुइटेबल है, फिर कौन सा तिथि किसके लिए, उसका भी लिस्ट बना के रखा हूं। इस तिथि में आपके लिए not good है, वीडियो भी दे दिया हूं।
कौन कौन सा तिथि आपके लिए अवॉइडेबल बनता है, उसका लिस्ट। <clears throat> चलो अभी लंबा टाइम हो जाएगा, फिर वीडियो लंबा हो गया बोलोगे। <clears throat> तो उस तिथि में आप लोग मत पकड़ो। तो तिथि देखो, बार, वो भी वीडियो दे दिया हूं, मकर राशि के लिए कौन सा बार यात्रा नहीं करना। तो बार, तिथि, नक्षत्र, राशि, चंद्रबल, नक्षत्र बल और दिशाशूल और संक्रांति, अमावस्या और पूर्णिमा। अगर कोई बड़ा बिजनेस मीटिंग, टारगेट ट्रांजैक्शन में जा रहे हो तो इतना सब दिखा लो। आपको नहीं देखने आता है तो आसपास कोई भी <clears throat> astrologer से बात कर लो एक बार। सबको ही मेरे पीछे कृपा नहीं करना। आज के डेट में ईमानदारी से कह रहा हूं, उतना टाइम नहीं है और ये सब बार बार बोलना नहीं चाहता हूं, इसलिए आजकल और नहीं बोलता। और बहुत ट्रैफिक चलता है, मैं भी इंसान हूं। तो <clears throat> मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं, एक अकेले आचार्य संजय सारा विश्व का काम नहीं कर सकता है। और आप लोग नहीं चाहते हो कि मेरा असिस्टेंट लोग करे तो मैं उनको भी नहीं देता, उनको लोकल काम सब में बढ़ा देता हूं। मेरा जो यहाँ पर ऑफलाइन में मेरे यजमान आते हैं, फिर आप लोगों से क्योंकि मेरा कंसर्न डेट है तो आपके साथ काम करता हूँ, ऑनलाइन में हो चाहे जो भी हो। तो मेरा अनुरोध है, ऐसे डीप डेट को निर्णय करना इतना आसान तो नहीं है। इसके ऊपर देखो, अभी हमारे राम मंदिर के मामले में शंकराचार्य भगवान, शंकराचार्य लोग इसी के लिए तो विरोध किया कि सही लग्न नहीं है, सही तिथि नहीं है, सही बार नहीं है, सही ऋतु नहीं है, सही मास नहीं है, सबके लिए विरोध हो गया। और वो लोग कोई आम इंसान नहीं है, उनको भी वेद और अपने संस्कार संस्कृति के लिए, ज्ञान के लिए, धर्म के लिए जो सही है अपने बेचारे बोले। वो मैं पचड़ा में नहीं पड़ना चाहता हूं, समझा रहा हूं आपको। देखो, एक छोटा सा लग्न तिथि के लिए कितना बड़ा नेशनल इंटरनेशनल लेवल में बहस हो गया। और मोदी जैसे 56 इंच जैसे महानतम, ऐसे शायद अगला 100 साल तक ऐसा नेता भारत को नहीं मिलेगा। और विगत 100 साल में भी ऐसा नेता शायद भारत को नहीं मिला था जो इतना लीजेंड, इतना महानतम। देखो, मैं तारीफ नहीं कर रहा हूं, लेकिन शेर को शेर ही कहा जाता है।
तो उनको भी नहीं छोड़ा गया, बख्शा नहीं गया। क्यों? और फिर से कह रहा हूं, कृष्ण भगवान कोई छोटा मोटा नहीं थे। भगवान केवल लग्न सही पकड़े बोल के गीता बोलने लग गए। कूटनीति कर दी, अर्जुन को लेके भीष्म के सामने खड़ा कर दिए, द्रोण को दिखा दिए। अर्जुन का हेतु आ गया, अबे मैं लड़ूंगा किससे, अपने बाप दादा से। मोह तो मोह आ गया। फिर ठीक टाइम में लग्न देखा, शुरू कर दिया। मतलब क्या, एक छोटा सा सही लग्न एक तरफ और एक तरफ हजार सैनिक एक लग्न को नहीं हरा सकता, लाखों सैनिक एक लग्न को नहीं हरा सकता। इसलिए दिन बार तिथि को देख के चलना चाहिए। जो अज्ञानता, जो संसारी कीड़े हैं, जीव हैं, पैसा का कीड़े हैं, उनके लिए कुछ नहीं बोलना है। लेकिन जिनको थोड़ा भी काल ज्ञान है और जो लोग इस काल चक्र से बाहर निकलना चाहिए, ज्योतिष मतलब काल चक्र से बाहर निकलना, तो उनको इतना सारा खा ज्ञान आपका जीवन का व्यवसाय। कल सोचो व्यवसाय करने निकले, गलत टाइम में फैक्ट्री इनाग्रेशन कर दिए, ज्यादा दिन चला नहीं और डूब गया, टूट गया। फिर लगाओ फोन आचार्य संजय को, एकदम डालो उसका एकदम इमरजेंसी बिल दे दो, कोई बात नहीं है, हम का उखाड़ लेंगे, भगवान है। तो शुरू जब इतना साढ़े साती का मार पड़ा तो इतना सिखाने के लिए बाबू सारा खेल लग्न का है, वक्त का है, काल का है, ये समझ लो और काल देख के ही यात्रा करो। और बिना काल देख के बोला सब में भगवान है, ब्रह्म है, एकदम करो, तो राम को भी वनवास हो गया, भगवान राम को भी वनवास हो गया। और ये इतिहास में, पुराण में इसका सर्वविदित प्रमाण है। मानते हैं ठीक, नहीं मानते हैं कोई बात नहीं। तो मैं आशा करता हूं मेरा वीडियो आपको समझ में आया होगा। मैं टेक्निकल नहीं बताया, टेक्निकल बहुत सारे बातें हैं astrology में। ये जो मुहूर्त शास्त्र है ना, संपूर्ण मुहूर्त विज्ञान और उसके साथ सिद्धांत दर्पण, ये दो को मिलाना पड़ता है। ये मोटे मोटे वॉल्यूम पड़ा हुआ है, मैं आपको 18 मिनट में इस बात का निचोड़ दे रहा हूं। मतलब मैं जानता हूं यहां मैं गलत बोल रहा हूं बोल के, लेकिन आप आम आदमी को बेसिकली जो सर्वनिम्न लेवल देखना चाहिए वो बता रहा हूं। सर्वनिम्न।
जानबूझ के कुछ गलत बोला हूं, लेकिन इसलिए बोला हूं कि एटलीस्ट इतना देख लोगे, और नहीं देख लोगे तो किसी ज्योतिष से कोई बड़ा चीज जब निर्धारण करने जा रहे हो तो <clears throat> ये जरूर देखना चाहिए, क्योंकि इतना नहीं देख के करना करोड़ों अरबों रुपया का नुकसान का कारण बनता है। ये मुहूर्त ज्योतिष और सिद्धांत के अंतर्गत ये विद्या आता है। हालांकि बात हल्का लग रहा है, लेकिन जब से ये देखना सीख जाओगे, और इसीलिए ये मेरा मेहनत है हर दिन का। आपको लग्न फल बताता हूं, होरा फल बताता हूं, दिशाशूल बताता हूं। कोई एक राशि फल वाला बताता है तो बता देना खोल के मेरे को, मैं जरूर इसका वीडियो देखूंगा। मेरे को व्हाट्सएप कर देना, सबके पास नंबर है मेरा व्हाट्सएप नंबर। इस प्रकार का राशि फल कोई देता है तो दिन के प्रत्येक घंटा को बताते बताते जाता हूं, प्रत्येक आवार, सुबह शुरू हुआ इससे इतना देर ये लग्न है, इसमें एक घंटा में एक घंटा ये हो रहा है, इस होरा के साथ ये लग्न मैचिंग और इस ग्रह बैठा है इस नक्षत्र में, इतना टेक्निकल बताता हूं। मैं जानता हूं आम आदमी का समझ से परे है, लेकिन जो जानते हैं, जो ज्ञान रखते हैं, जरूर इस बात का सम्मान करेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।